Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, BiharSTET paper-1 का सिलेबस सभी सब्जेक्ट का आ गया है। मैं आज इसमें Physical Education माध्यमिक paper-1 या स्टेट 2023 का लेकर आई हूँ, जिसमें दो भाग होंगे। यूनिट ए जिसमें ओनली सब्जेक्ट से 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 100 मार्क्स का, एंड यूनिट 2 में टीचिंग मेथड अदर स्किल से पूछा जाएगा 50 क्वेश्चंस का। इसी पर डिस्कस करेंगे आप सिलेबस के बारे में। इससे पहले मैं बताना चाहूँगी दोस्तों कि यदि अदर सभी सब्जेक्ट का आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जाइए बिहार विद्यालय शिक्षा परीक्षा समिति के official website B S E B S T E T dot com पर और वहाँ पे जा कर के क्लिक कीजिए और यहाँ आपका इम्पोर्टेंट लिंक दिख जाएगा। इस इम्पोर्टेंट लिंक पे जाइए। यहाँ पे देखिए सिलेबस फॉर paper-1, यहाँ पे सभी सब्जेक्ट्स का दिख जाएगा। यहाँ पे Physical Education का डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे Physical Education पर क्लिक कीजिए, आपका डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद हम चलते हैं आज के Physical Education के सिलेबस या स्टेट माध्यमिक paper-1 के बारे में। तो दोस्तों इसमें दो आपके यूनिट होंगे। यूनिट 1 में यानी कुल 150 क्वेश्चंस रहेंगे, 150 नंबर का, एंड जिसमें से यूनिट ए में 100 क्वेश्चन रहेंगे अपने Physical Education से, और यूनिट बी में 50 क्वेश्चंस रहेंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं यूनिट ए में Physical Education के 100 क्वेश्चंस रहेंगे 100 नंबर के, एंड यूनिट बी में, यूनिट बी में आपके रहेंगे आर्ट ऑफ यानी 50 क्वेश्चंस के art of teaching and other skill से, जिसमें से आर्ट ऑफ टीचिंग यानी कि शिक्षण कला से 25 क्वेश्चन, शिक्षण कला से कितने होंगे, शिक्षण कला से 30 क्वेश्चंस एंड अदर स्किल से 20 क्वेश्चंस होंगे। तो सबसे पहले देखते हैं हम Physical Education unit A subject का, ठीक। तो यूनिट ए में सब्जेक्ट Physical Education 100 क्वेश्चन आएंगे 100 नंबर के। तो यूनिट ए में पहला टॉपिक दिया है changing trends and career in Physical Education, यानी कि शारीरिक शिक्षा में बदलते रुझान और कैरियर क्या है, इसके बारे में आपको अध्ययन करना है।
एंड दूसरा टॉपिक है ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन, ओलंपिक के बारे में सभी चीज़ें आपको पढ़ना है। एंड तीसरा टॉपिक है योगा and yoga as preventive measure for life style disease, यानी योगा क्या है, योगा के विभिन्न सभी टॉपिक को पढ़ना है और हमारे लाइफ स्टाइल एंड विभिन्न रोगों की रोकथाम कैसे कर सकता है योगा, इसके बारे में आपको अध्ययन करना है, जिसके बारे में मैंने बताया हुआ है अपने youtube चैनल पर। एंड आपका चौथा टॉपिक है physical education and sports for C W S N. तो दोस्तों यहाँ पे physical education and sports for C W S N, यानी कि सी डब्ल्यू एस एन के लिए physical education एंड स्पोर्ट्स क्या है। सी डब्ल्यू एस एन के यहाँ पे फुल फॉर्म है चिल्ड्रेन विद स्पेशल नीड्स, यानी विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए हमारा physical education and स्पोर्ट्स क्या सहायता कर सकता है, इसके बारे में आपको जानना है। ये टॉपिक आपने नहीं पढ़ा होगा, मैंने पढ़ाया भी नहीं है, इसके बारे में मैं बता दूंगी। एंड जो भी टॉपिक इसमें जो अलग है, दो तीन टॉपिक बस, और सभी चीज़ें वही है सेम जो आप लोग पढ़ रहे हैं डेली बेसिस पे। एंड पांचवा टॉपिक है इसमें सब्जेक्ट में physical fitness, wellness, sports and nutrition, ये भी टॉपिक आप पढ़े हुए हैं। फिजिकल फिटनेस क्या है, वेलनेस स्वच्छता क्या है, एंड स्पोर्ट्स एंड न्यूट्रिशन यानी पोषण के बारे में, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, ये सभी है। यही चीज़ तो पढ़ना है जो आप पढ़ रहे हैं। एंड छठा टॉपिक है टेस्ट, मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन, यानी कि परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन। इसके विषय में मैंने तो डिटेल में हर एक टॉपिक अच्छे ढंग से बताया हुआ है थ्योरी सेशन में, एंड एमसीक्यू भी बताया हुआ है। कोई भी चीज़ आप मिस नहीं कर सकते, सभी चीज़ों को चैनल में Playlist में जाइए और चेकआउट कीजिए। सातवां टॉपिक दिया हुआ है fundamentals of anatomy and physiology in sports. खेल में एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, रचना विज्ञान, क्रिया विज्ञान का जो आधार है क्या है दोस्तों, इसके बारे में मैंने इसके सभी टॉपिक को एक एक करके बताया हुआ है अपने चैनल पे। एंड आठवां टॉपिक दिया हुआ है fundamentals of किनसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स in sports. ये भी टॉपिक पूरी तरीके से क्लियर है। उत्तोलक क्या है, न्यूटन्स लॉ क्या है, एंड प्लेन क्या है, एक्सिस क्या है, जॉइंट्स क्या है, सभी चीज़ों के बारे में एक एक चीज़ें बताया गया है। एंड नवा टॉपिक है फिजियोलॉजी एंड स्पोर्ट्स, यानी कि क्रिया विज्ञान और स्पोर्ट्स क्या है, इसके बारे में भी बताया गया है। एंड दसवां टॉपिक है training and doping in sports. दोस्तों ट्रेनिंग के बारे में भी बताया गया है अच्छे तरीके से, ट्रेनिंग साइकिल क्या है, पीरियोडाइजेशन क्या है, ट्रेनिंग भार क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताया गया है। इंटेंसिटी क्या है, वॉल्यूम क्या है एंड डोपिंग के बारे में तो एक एक टॉपिक अच्छे से बहुत ही कम समय में पूरे चीज़ों को बता दिया गया है, जो पूरे youtube पर नहीं बताया गया है दोस्तों। एंड ग्यारहवां टॉपिक है children and women in sports, यानी खेल में छोटे बच्चे और वुमेन्स की भूमिका क्या है, इसके बारे में आपको थोड़ा देखना है, इसके बारे में हम वीडियो बना देंगे। And test and measurements in sports, यानी परीक्षण मापन का खेल में क्या महत्व है, इसके बारे में आपको जानना होगा। एंड फिजियोलॉजी and injuries in sports, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों नवा टॉपिक में आप देख लीजिएगा साइकोलॉजी है। यहाँ पे मैंने फिजियोलॉजी पढ़ दिया था। यहाँ पे नवा टॉपिक में देखिएगा साइकोलॉजी एंड स्पोर्ट्स यानी खेल मनोविज्ञान। खेल मनोविज्ञान के सभी टॉपिक को मैंने डिटेल में बताया हुआ है। खेल मनोविज्ञान आपका नौवां टॉपिक देख लीजिए, साइकोलॉजी एंड स्पोर्ट्स यानी खेल मनोविज्ञान के बारे में सभी चीज़ें डिटेल में बताया गया है। एंड हम देख रहे थे आपका यहाँ पे तेरह टॉपिक यानी कि physiology and sports, physiology and injuries in sports, ठीक है, यानी क्रिया विज्ञान एंड हमारे खेल में जो चोटें लगती हैं इसके बारे में तो एकदम डिटेल में छोटा-छोटा पॉइंट भी बताया गया जो आप आसानी से जो कभी नहीं पढ़े होंगे तो भी समझ जाएंगे। स्पोर्ट्स खेल चिकित्सा वाले वीडियो को देखिए, टॉपिक सभी वही है, बस थोड़ा-थोड़ा नाम चेंज हुआ है, लेकिन आप वही चीज़ पढ़ेंगे जो आप पढ़ रहे हैं, कोई भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड चौदहवां टॉपिक है बायोमैकेनिक्स एंड स्पोर्ट्स, इसके बारे में भी सभी चीज़ें हैं। ट्रेनिंग इन स्पोर्ट्स यानी खेल में जो ट्रेनिंग है वो क्या है। तो दोस्तों ये था आपके unit A physical education subject के सभी टॉपिक जो आपके सिलेबस में दिया गया है। इसमें से दो तीन टॉपिक है जो आप नहीं पढ़े होंगे अच्छे से या मैंने वीडियो नहीं बनाया है, तो उस दो तीन टॉपिक में मैं अच्छे से वीडियो बना दूंगी। मेरे चैनल पे जाइए, चेकआउट कीजिए, थ्योरी सेशन पढ़िए, चैप्टर वाइज एमसीक्यू लगाइए and previous year questions practice कीजिए और डेली बेसिस में मैं आपको प्रैक्टिस कराती ही हूँ। बस चैनल पे जुड़ जाइए, आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। एंड अब बात करते हैं यूनिट टू की। यूनिट टू में दोस्तों आपका आएगा, यूनिट टू में syllabus for art and art of teaching and other skill, यानी कि टीचिंग मेथड, टीचिंग कला, शिक्षण कला और अदर स्किल से रिलेटेड आएंगे पचास क्वेश्चंस, जिसमें से दोस्तों पचास क्वेश्चंस में से पार्ट वन आपका आर्ट ऑफ टीचिंग यानी शिक्षण कला से आपका आएगा तीस मार्क्स एंड अदर स्किल से आएगा बीस मार्क्स, पूरा मिला के पचास मार्क्स। एंड जिसमें से पार्ट वन है आर्ट ऑफ टीचिंग यानी शिक्षण कला में क्या-क्या टॉपिक दिया हुआ है, तो इसमें शिक्षण कला में टॉपिक दिया हुआ है teaching and learning meaning process characteristics, यानी कि जो हमारा शिक्षण कला और अधिगम के अर्थ, प्रक्रिया और विशेषताएं के बारे में आपको जानना है। एंड दूसरा टॉपिक दिया हुआ है टीचिंग मेथड में टीचिंग ऑब्जेक्टिव यानी कि शिक्षण के उद्देश्य क्या है एंड इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव यानी कि संरचनात्मक ऑब्जेक्टिव यानी उद्देश्य क्या है, इसका meaning and type and Bloom's and taxonomy के सिद्धांत आपको पढ़ना है। एंड तीसरा टॉपिक दिया हुआ है टेक्निक टीचिंग मेथड, यानी शिक्षण की क्या विधियाँ होती हैं, उसके क्या टाइप्स एंड इट्स विशेषताएं, उसकी विशेषताएं क्या है, merit and demerits and of methods के बारे में आपको देखना है। एंड यहाँ पे और अगला टॉपिक है इसमें micro lesson plan type and format and various model lesson plan के बारे में आपको अच्छे से समझना है। And micro teaching and instructional analysis के बारे में देखना है, माइक्रो टीचिंग क्या है। And effective ecosystem of classroom के बारे में, क्लासरूम का जो इकोसिस्टम है, इन्वायरमेंट है, वो इफेक्टिव कैसे हो, इसके बारे में आपको अध्ययन करना है। टेक्स्ट बुक एंड लाइब्रेरी क्या है, क्वालिटी ऑफ टीचर के एक अच्छे शिक्षक की गुण क्या होना चाहिए, and evaluation and assessment for learning and curriculum यानी पाठ्यक्रम, and effectors effective factors effective teaching and learning यानी कि शिक्षण और अधिगम की प्रभावशाली फैक्टर कौन कौन से हैं, and teaching aids and hands on learning. ये तो आपके थे शिक्षण कला के टॉपिक कौन कौन से सिलेबस में दिया हुआ है। ये आपके 30 नंबर के आएंगे, 30 मार्क्स के, 30 क्वेश्चंस टीचिंग मेथड से, ठीक है, टीचिंग कला से। एंड अदर स्किल से दोस्तों, अदर स्किल से आपके आएंगे 20 क्वेश्चंस, जिसमें से आपका होगा general knowledge, environmental science, mathematical aptitude, logical reasoning. ये चार टॉपिक से आपके 20 क्वेश्चंस आएंगे। तो दोस्तों ये था आपके Physical Education के यूनिट ए और यूनिट बी के सिलेबस, जिसमें से 150 क्वेश्चंस पूरे होंगे, जिसमें से 100 क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट से रहेगा और 50 क्वेश्चंस आपके टीचिंग कला, शिक्षण कला और अदर स्किल से होगा, जिसमें से शिक्षण कला से पच्चीस को, तीस questions and other skill, general knowledge, environmental science, mathematical aptitude, logical reasoning से 20 क्वेश्चन। इस प्रकार कुल 150 क्वेश्चंस होंगे। नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, बट नॉर्मलाइजेशन आपका होगा। और पुरुषों के लिए 50%, महिलाओं के लिए 40% लाना अनिवार्य है। और आपको पासिंग मार्क जितना दिया गया है उससे 8-10 क्वेश्चंस आपको ज़्यादा लाना होगा, नंबर ज़्यादा लाना होगा, तभी आप नॉर्मलाइजेशन में आ पाएंगे, नहीं तो छट जाएंगे। इसलिए अच्छे से मेहनत कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।